आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ यहाँ पर question में हमसे कह रहे हैं कि Morgan ने येलो बॉड़ी और वाइट आए वाली फीमेल्स के साथ ब्राउन बॉड़ी और रेड आए वाले मेल्स को जब क्रॉस किया तो वो इनके F1 प्रोजनी को आपस में क्रॉस करने पर जो इन्हें observations देखने को मिले उनमें से यहाँ पर जो हमें statements दे रखे हैं उनके according consequences सही हैं तो ये तो हम जानते हैं कि जब भी inheritance की बात की जाती है तो सबसे वहले हमारे सामने जो नाम आता है वो Gregor Mendel का है क्योंकि इन्होंने ही साथ सालों तक लगातार Pysam plants की यानि गार्डन पीज की बहुत सारी generations raise करके इन गार्डन पी प्लांट्स में डाय हाइब्रेट क्रॉस कैरी आउट किया डाय हाइब्रेट क्रॉस से हमारा मतलब है कि दो कैरेक्टर्स की इन्हेरिटेंस हम एकठे साइमल्टेनेसली अब्सर्फ कर रहे हैं तो इन्होंने इसके लिए एक law निकाला था इसको हम बोलते हैं law of independent assortment अब independent assortment से हमारा क्या मतलब है कि भले ही हम दो जीन्स की इन्हेरिटेंस एकठे अब्सर्फ कर रहे हैं लेकिन हमारे observation से उन दो जीन सेट्स पर कोई असर नहीं पड़ता और क्योंकि वो दो जीन्स अलग-अलग characters को regulate कर रहे हैं अलग-अलग characters को control कर रहे हैं इसलिए वो एक दूसरे से बिलकुल independent है, separate है और आपस में उनका किसी तरह का कोई association नहीं है तो इसलिए इस तरह का cross carry out करने पे हमको parental gene combinations भी मिल सकते हैं यानि जिस तरह से parents में यह genes appear हो रहे थी लेकिन वहीं हमें non-parental gene combinations या recombinants भी देखने को मिल सकता है independent assortment की अगर हम बात करें तो हमें दोनों तरह की चीज मिलेगी और Mendel ने जो die hybrid cross carry out किया था अपने python plants पे वहाँ पर f2 generation का जो ratio n को मिला था यानि f1 progeny को आपस में self करने पे जो f2 generation बनी थी उसमें चार तरह की phenotypes थे जबकि parents में केवल दो ही तरह की phenotype होंगे दो ही तो parents हमने लिये थे लेकिन progeny में चार different phenotypes मिले वो भी 9 is to 3 is to 3 is to 1 के characteristic ratio में अगर independent assortment के हिसाब से यह दोनों genes चल रही होती है तो हमें यह ratio मिलता है लेकिन Morgan ने यह जो cross carry out किया था यहाँ पर हकीकत में हम बात कर रहे है fruit flies की drosophila की drosophila में यह cross domino ने carry out किया तो इन्हें f2 में जो ratio मिला अपनी दूसरी filial generation में वो 9 is to 3 is to 3 is to 1 का नहीं मिला था तो यह statement हमारी यहाँ पर correct है ratio इससे deviate कर रहा था और deviate करने का कारण यह है कि drosophila में जो यह दोनों genes थी वो independent assortment का law नहीं मान रही थी क्यों नहीं मान रही थी क्योंकि यह दोनों की दोनों genes एक ही chromosome के उपर मौजूद थी तो body color की और eye color की यह दोनों genes हमको X chromosome के उपर drosophila में यानि fruit fly के अंदर मिलती हैं और क्योंकि यह एक ही chromosome के उपर एकठे मौजूद है इसलिए हम देखते हैं कि इनके बीच में एक तरह की physical association बन जाती है और इनका एक दूसरे से अलग होने का जो chance है वो कम हो जाता है तो जैसे कि हमें independent assortment में parental और non-parental दोनों types देखने को मिलते हैं लेकिन linkage अगर दो genes के बीच में हो जाती है इस physical association को हम linkage कहते हैं तो हम देखेंगे linkage की वज़े से parental types की frequency तो बढ़ जाएगी और बाकी non-parental काफी कम frequency में progeny में appear होंगे जो थोड़ी बहुत recombination इस linkage के बावजूद हो पाएगी उसकी पज़ा से तो जब दो genes एक ही chromosome पे होती हैं तो हम देखते हैं independent assortment का law वो नहीं मानती क्योंकि independent assortment में तो parental non-parental दोनों freely बनने चाहिए मगर linkage जब हो जाती है तो यह parental की frequency बढ़ा देती है और recombination की frequency बहुत ही कम कर देती है तो यहां पर हमारा ratio deviate क्यों किया क्योंकि इन दोनों genes के बीच में linkage थी यह दोनों के दोनों X chromosome पे मौजूद थी और दूसरा statement क्या लिखा हुआ है कि यह दोनों genes independently segregate नहीं होई तो यह भी हमने discuss किया था कि independent assortment का law in on in नहीं माना क्योंकि इनके बीच में association बनी होई है यह separate होने के इनके chances कम है recombination की frequency कम है इसके बाद में statement हमें दे रहे है next वाली कि F2 generation में हमें recombinant types नहीं मिलते हैं अब यह यहां पर complete linkage की हम बात नहीं कर रहे है हो सकती है वो tight हो सकती है या लूज हो सकती है तो यह जो इनोंने cross carry out किया था इसमें इनोंने केवल यह देखा कि ratio इससे अलग था लेकिन ऐसा नहीं है कि recombinants बिल्कुली गायब थे केवल parental ही parental थे तो यहां पर यह बात हमारी गलत हो जाती है कि appearing ही नहीं हुए recombinants हुआ क्या था? linkage की वज़े से इनकी frequency कम हो गई थी और last में again जो statement लिखा है वो हमारे statement B का opposite ही लिखा है तो obviously गलत हो गया यहां पर कह रहे हैं कि इनोंने independently segregate किया था जबके हम पहले ही discuss कर चुके हैं कि उसके बारे में सही statements दिये है Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीजे अपने डाउट्स 8444 सुपर